Hello friends, welcome to GK quiz for you study channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जीके के Top 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, जो कि एक एक प्रश्न चुन करके लाया गया है और हर एक प्रश्न से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी जानने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए वीडियो वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक हमारे चैनल gk quiz 4u को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और देखिए वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, तो इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और उसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर के आया हूं, अगर आपको उनमें से किसी का भी आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो देखिए भारत, भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जेबी कृपलानी थे। कौन थे? जेबी कृपलानी थे, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती है। तो देखिए मैंग्रोव वनस्पति दलदली मृदा में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? दलदली मृदा में। कहाँ? दलदली मृदा में मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती है, इसको आप याद रखिएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर तीन है, सबसे बड़ा दिन होता है। जी हाँ, इसमें से बताना है कब सबसे बड़ा दिन होता है। तो देखिए सबसे बड़ा दिन 21 जून को होता है। कब होता है? 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है। कब होता है? 21 जून को, इसको आप याद रखिएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर फोर है, इको टूरिज्म का अभिप्राय है। इको टूरिज्म का मतलब क्या है? तो देखिए इको टूरिज्म का अभिप्राय या इसका मतलब प्राकृतिक अंचलों की मात्रा से क्या है? प्राकृतिक अंचलों की मात्रा से क्या है? प्राकृतिक अंचलों की मात्रा से, इसको आप याद रखिएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में सर्वप्रथम महिला शासक थी। जी हाँ, भारत में सर्वप्रथम महिला शासक थी। तो देखिए भारत में सर्वप्रथम महिला शासक कौन थी? रजिया बेगम थी। कौन थी? रजिया बेगम थी, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कृष्णदेव राय द्वारा लिखित अमुक्त माल्यदा किस भाषा का ग्रंथ है? तो देखिए कृष्णदेव राय द्वारा लिखित अमुक्त माल्यदा तेलुगु भाषा का ग्रंथ है। किस भाषा का है? तेलुगु भाषा का ग्रंथ है। कौन? अमुक्त माल्यदा तेलुगु भाषा का ग्रंथ है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना क्वेश्चन नंबर सेवन है, फोटोग्राफी में उपयोगी हाइपो रासायनिक रूप क्या है? जी हाँ, फोटोग्राफी में उपयोगी हाइपो रासायनिक रूप क्या है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा सोडियम थायोसल्फाइड। क्या है? फोटोग्राफी में उपयोगी हाइपो रासायनिक रूप सोडियम थायोसल्फाइड है। क्या है? सोडियम थायोसल्फेट है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर एट है, इको साउंडिंग एक तकनीक है जिसका प्रयोग किसमें होता है? तो देखिए इको साउंडिंग एक तकनीक है जिसका प्रयोग सागर की गहराई को मापने में किया जाता है। किसकी गहराई को? सागर की गहराई को मापने में इको साउंडिंग तकनीक का उपयोग किया जाता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रकाश का दो अलग स्वरूप है। जी हाँ, प्रकाश का दो अलग स्वरूप कौन कौन है वो हमें बताना है। तो देखिए प्रकाश का दो अलग स्वरूप विवर्तन तथा फोटो इलेक्ट्रिक है। कौन कौन है? विवर्तन तथा फोटो इलेक्ट्रिक। प्रकाश का दो अलग स्वरूप विवर्तन तथा फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर टेन है, निकट दृष्टिकोण सही की जा सकती है। तो देखिए निकट दृष्टि दोष अवतल लेंस से ठीक किया जा सकता है। किससे? अवतल लेंस से निकट दृष्टि दोष ठीक किया जा सकता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर इलेवन है, पोकयोंग हवाई अड्डा किस राज्य में अवस्थित है? यहाँ फ्रेंड्स इसको बताना है कि पोकयोंग हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है। तो देखिए पोकयोंग हवाई अड्डा सिक्किम राज्य में स्थित है। कहाँ पे है? सिक्किम में है, इसको याद रखिएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर बारह है, बौद्ध धर्म के अंतिम महान राजकीय संरक्षक कौन थे? तो देखिए बौद्ध धर्म के अंतिम महान राजकीय संरक्षक बंगाल और बिहार के पाल वंश के शासक थे। कौन थे? बंगाल और बिहार के पाल वंश के शासक थे, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं था? तो देखिए असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम में स्वशासन की मांग पर जोर सम्मिलित नहीं था। क्या? स्वशासन की मांग पर जोर सम्मिलित नहीं था असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम में, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कनारी धारा निम्नलिखित में से किस तट के नजदीक से बहती है? जी हाँ फ्रेंड्स, कनारी धारा निम्नलिखित में से किस तट के नजदीक से बहती है, इसका आपको हमें कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो हमें बता सकते हैं। तो देखिए कनारी धारा उत्तरी अफ्रीका के पश्चिमी तट के नजदीक से बहती है। कहाँ? उत्तरी अफ्रीका के पश्चिमी तट के नजदीक से बहती है कनारी धारा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, वर्ष का पहला ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट कौन सा है?
तो देखिए वर्ष का पहला grand slam tennis tournament Australian Open है। कौन है? ऑस्ट्रेलियन ओपन वर्ष का पहला ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं। यहाँ पे मैं कुछ फैक्ट्स बता देता हूँ। देखिए टेनिस के चार प्रतिष्ठित टूर्नामेंट, टेनिस के चार प्रतिष्ठित टूर्नामेंट जिसमें से एक फ्रेंच ओपन हो गया, विंबलडन ओपन हो गया और ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएसए ओपन को मिलाकर ग्रैंड स्लैम का कहा जाता है। क्या बोला जाता है? ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट का मतलब होता है French Open, Wimbledon Open, Australian Open और यूएसए ओपन को मिलाकर ग्रैंड स्लैम बोला जाता है। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, स्तूप किसके प्रतीक माने जाते हैं? तो देखिए स्तूप जो है महापरिनिर्वाण का प्रतीक माने जाते हैं, महापरिनिर्वाण के प्रतीक माने जाते हैं स्तूप, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, मेगास्थनीज ने इंडिका में भारत के चार नगरों का वर्णन किया है, निम्नलिखित में से किस नगर का वर्णन उसने नहीं किया? तो सबसे पहले मैं बता दूं इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, इंद्रप्रस्थ नगर का उसने मेगास्थनीज ने अपने पुस्तक इंडिका में चर्चा नहीं किया है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन जो है वो ए सही होगा। तो यहाँ पे बात निकल के आता है कि इंडिका में भारत के चार नगरों का वर्णन किया तो कौन कौन? तो, तो देखिए पहला है पाटलिपुत्र, उज्जैन है, तक्षशिला है, लेकिन चौथा कौन है? तो चौथा कौशाम्बी है। कौन है? कौशाम्बी। और अब मेजर यहाँ से एक क्वेश्चन बन के आता है कि मेगास्थनीज कौन है भाई? तो देखिए मेगास्थनीज जो है सेल्यूकस निकेटर के राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के राजदरबार में आया था। कौन था? मेगास्थनीज। तो मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर के राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के राजदरबार में आया था, इसको आप याद रखिएगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर एटीन है, पूर्ण स्वराज्य का वचनबद्धता के साथ भारत में सर्वप्रथम स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया था? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज्य की वचनबद्धता के साथ भारत में प्रथम स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। ठीक है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 19 है, कांग्रेस लीग समझौता यानी कि लखनऊ समझौता 1916 किनके संयुक्त प्रयासों से संपन्न हो सका?
तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। किसके किसके प्रयासों से संपन्न हुआ? तो एनी बेसेंट एवं तिलक के प्रयासों से कांग्रेस लीग समझौता, जिसे लखनऊ समझौता भी बोला जाता है, इन इन दोनों के संयुक्त प्रयासों से संपन्न हो सका, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर बीस है, हर्ष के सोने के सिक्के के पृष्ठ भाग पर किसका अंकन है? तो देखिए हर्ष के सोने के सिक्के के पृष्ठ भाग पर शिव पार्वती का अंकन है। किसका अंकन है? तो शिव पार्वती का अंकन है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। तो देखिए विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। इसको आप याद रखिएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। और आठ आठ अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? तो 8 अक्टूबर को विश्व वायुसेना दिवस मनाया जाता है। क्या? विश्व वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 22 है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, कौन थे? तो देखिए महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 23 है, अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? तो देखिए अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य थे। कौन थे? कौटिल्य थे। कौन थे? कौटिल्य थे। और देखिए कौटिल्य का और भी नाम है चाणक्य विष्णुगुप्त। इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा, कभी कभी घुमा के पूछ सकता है फ्रेंड्स कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है, तो कौटिल्य ना दे करके चाणक्य भी दे, दे सकता है, विष्णुगुप्त भी दे सकता है, तो उसमें आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो इसका सही था आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, बास्केटबॉल की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो देखिए बास्केटबॉल की एक टीम में पांच खिलाड़ी होते हैं। कितने खिलाड़ी होते हैं? पांच खिलाड़ी होते हैं। कितने होते हैं? पांच खिलाड़ी होते हैं, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है, शरीर के आमाशय एवं अन्य अंतरंगों का अन्वेषण करने वाली तकनीक जिसे एंडोस्कोपी बोला जाता है, किस घटना पर आधारित है? तो देखिए शरीर के आमाशय एवं अन्य अंतरंगों का अन्वेषण करने वाली तकनीक जिसे एंडोस्कोपी बोला जाता है वह आधारित है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। किस पे आधारित है? पूर्ण आंतरिक तकनीक, पूर्ण आंतरिक परावर्तन तकनीक पर आधारित है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही होगा।
और आज का सवाल है, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। सवाल है, प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में है? प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video, thanks a lot.